नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अभिशिक चोहाने और एक बार फिर आपका स्वागत है केरफॉर और हल्थ और फिटनेस पे दोस्तों गर्मी आचुके और गर्मियों में हर कोई दही खाता के दही कर्ड योगर्ट जिसको कहते और ये खेर 12 महीने खाते है बट maximum गर्मियों में लोग ज़ादा खाते है इसको तो एक सवाल रहता है कुछ लोग कहते हैं कि दही में शक्र डालके खाना चीए कुछ लोग कहते हैं दही में नमक डालके खाना चीए कुछ लोग काला नमक डालते हैं कुछ लोग शकर डालते हैं और कुछ लोग ऐसे हैं कि market में देखा कि recipe में मिलती जो dish मिलती आपको food मिलता है, खाना मिलता है, restaurant में आप तड़के वाला दही भी मिलता है तो आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि दही में कौन सी चीर डालेंगे तो दही में क्या changes आएगा मैं आपको बहुत ही real पता रहूर AC वीडियो आपने YouTube पे कहीं नहीं देखी होगी बहुत ही research वाली, बहुत ही simple तरीके से बताऊंगा, कि शकर डालने से दही में क्या changes आता है नमक डालने में दही से क्या changes है तो दोनों में better कौन सा है देखी आपको पता है दही में रहते है probiotics, जितने भी तरह के lactobacalice और अलग तरह के जितने भी 10-12 तरह के probiotics रहते, जो कि हमारे guts के लिए बहुत अच्छे रहते, digestive system के लिए अच्छे रहते हमारे जो खाते, बहुत सारे digestive enzymes probiotics ही बनाते, तो इसके अंदर probiotics रहते जो कि living organism रहते, इस तरह के जो हिलते रहते तो वो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है अब बाद आती है, उसमें शकर डाले या नमक डाले अगर आप दही में शकर डालेंगे या कुछ मेठी चीज डालेंगे, जैसे गुड, शहद, शकर, तो दही की गुनवटता 8 गुना 8 टाइम्स बढ़ जाती है और अगर आप दही में नमक, काला नमक या सफेद नमक आप जो डालेंगे, दही की गुनवटता 4 गुना कम हो जाती है मैं आपको बता दू, कारेंट क्या है आप सब में दिमाग है सब पड़े लिखे है माइक्रोस्कोपिक लेब में आप दही लेना किसी भी आपको पैतलोजी लेब में मिल जाएगी, आप सर्च भी करेंगे उनकी स्पीड एसी रहेगी, थोड़ी दर बाद इतनी स्पीड में बढ़े लग जाएगी, उनका साइस बढ़े जाएगा और उनकी क्वांटिटी बढ़ जाएगी उन बेक्टिरिया का साइस भी बढ़े जाएगा और उनकी क्वांटिटी भी हो जाएगी या थोड़े दिख रहे थे इतना सारे कैसे हो गए और आप एक और एक्जामपल करना उस दही में फिर दही लेना उसमें थोड़ा से नमक डालना दस मिड़ बाद देखना जितने आपको बेक्टिरिया पेले दिख रहे थे न उसके 75% कम हो जाएंगे और थोड़े बहुत 25% वेक्टिर रहेंगे वो भी मरने की हालत में रहेंगे उनको बचाना पड़ेगा यही कारण होता है कि हमारे आयूर वेदा में केते हैं कि दही के शाथ शक्कर मिश्री, शहद या गुर डालके खाना चाहिए मैं आपको बात बता रहो आपको पता है कि हम हिंदूओं के पूजा पार्ट में जब भगवान को निलाते तो पंचामरत से निलाते जिसमें रहता है दूद, दही अपना शहद और उसके साथ जल जिसको कहते हैं गंगा जल ये पांच चीजों से मिलके बनता है पंचामरत दही में आपने देखा होगा शहद डालते शहद में रहता है फ्रुक्टोस, नैचरल शुगर दही में डालते है दूद जिसके अंदर रहता है लेक्टोस, नैचरल शुगर तो दही में दो शुगर डाली इसलिए और उससे ही भगवान को निलाते हैं क्योंकि जब दही में दूट डाला है और आपने शहर डाला है तो उसके गुनवट्टा सो गुना जादा हो जाती है मतलब अगर आप एक किलो पंचामरत बना रहते हैं तो उस जो पंचामरत की गुन है वो सो किलो के बराबर हो जाते हैं इसलिए भगवान को पंचामरत से निलाते हैं और हमारे आयूरवेदा हजारों साल पुराना है वो पेले ही शहर डालके खाते थे इसलिए दही में मीठी चीश डालके खाना चाहिए उस दही की गुन बत्ता एफिशेंसी डबल चार गुना पाच गुना आट गुना तक बढ़ जाती है यह मैं नहीं के रहा है यह साइंस केता है आप खुद रिसर्च कर लेए आप खुद समधदार लेकिन आज़कल क्या हो गया है कि लोग अगे चार गुना कम हो जायगा आप धै इतना का रहे हो बर उसका गुन इतना से मिले बलकि उर जदा मिलना चाहिए ज़दा Probiotics मिलना चाहिए उन्स दही के जदा nutrition मिलना चाहिए लेक्टोस, फ्रुक्टोस, सुक्रोस जो की शकर में रेती है सबसे अच्छा तरीका है दई में गुड डाल के खाने का दई के साथ अगर आप गुड पीस के रख दीजिए वो डाल के खाईए, टेस्ट भी अच्छा आएगा और उस दई के गुड बता बहुत ज़ादा है वह उसके दे नैच्रल शुगर रहता फ्रुक्टोस रहता, गन्य से बनता, शुगर के इन से फिर भी आपके बास गुड साप्टों नहीं लगता है तो आप शहद डाल के खा सकते और शहद भी ना नमक डाल के खाना चाहिए तो नहीं दही में नमक डालने के बाद उसकी गुणवटता चार गुणवटता कम हो जाती है और दही में शकर या मीठी चिछट शकर, गोड, शहद मिश्चरी डालने से उसकी 10 से 12 गुणवटता 8 से 12 गुणवटता बढ़ जाती, शक्कर डालके उसको पांच मिनिट रग दीजी, अब उसके बात खाईए, फिर देखिया मज़ा आजाएगा आपको, तो मेरा काम था आपको नौलेज देना, अब आपको खाना नहीं खाना आपके उपर है, मैं चाता था कि ये नौलेज जो मुझे पता है, मैं तो आप डारेक्ट डाई खाईए न, आप क्यों उसमें दुसरी चीज मिला रहे है, और अगर आपको नहीं है, तो आप उसमें शहद, गुड या शक्रमी या मिश्री मिला सकते हैं, नमक उस पे ना मिला है, यह अच्छी बात नहीं है, तो प्लीज आप ये जादा से जाद जादा नौलेज ये चीज़ है, इस वीडियो को जादे से जादा लोगों तक शेयर करें, आपके वाटसेप पे, इंस्टाग्राम पे सब जगे, और अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड़ जो भी प्रॉब्लाम नीचे कमेंट कर सकते हैं, और मुझे इंस्टाग्राम अब भी मेरे फ्रेंड बने, वीडियो से रिलेटेड़ प्रॉब्लम नीचे कमेंट करें, नेक्स लटी वीडियो में जल्द ही मिलेंगे, तब तक लिए बाबै, ठेंगे वेरी मच